Good evening everyone, welcome to the class. आज करते हैं ARTIFICIAL BEE REAR-, REARING और जिसे APIARY भी कहते हैं। APIARY को, अ, you know bee yard भी बोला जाता है। जस्ट अ मिनट। और APIARY क्या होती है? APIARY वो जगह होती है जहाँ पर बी हाइव्स रखे जाते हैं। बी हाइव्स का मतलब मधुमक्खी के छत्ते। तो वो लोकेशन जहाँ पर हनी बीज के बी हाइव्स रखे जाए उसे APIARY बोलते हैं। और जो पर्सन APIARY की देखभाल करता है उसे एपियरिस्ट बोलते हैं। ठीक है, the one who takes care of APIARY is known as apiarist. Now मैं तुम्हें पिक्चर दिखाती हूँ। ये देखो, ये देखो बी, अ, जो है ना बी हाइव्स हैं ये वुडन बॉक्सेस में, और ये किस तरह से, अ, ग्राउंड में रखे गए हैं। आसपास आप देखो कितनी ग्रीन वेजिटेशन। ये इंडिया में भी आप देखो किस तरह से ये जो है ना, अ, बॉक्सेस जो है हनी बीज के बी हाइव्स के बॉक्सेस रखे गए हैं। ये एक और पिक्चर दिखाती हूँ, इसमें आप देखो ये है मोबाइल, अ, एपी-, APIARY। इसमें आप देखो इस तरह से केज में ये अलग-अलग जो है ना, if you, uh, if you see these are the different boxes of hives. और ये जो है इस वैन को ही, अ, इस, अ, you know, अ, ये जो, अम, कार्ट है जिसमें कि बहुत सारे ये हाइव्स रखे हैं, इसको ही मूव किया जाता है from one place to another place. Rather than moving the boxes individually, whole cart is moved as such. ठीक है ना। Now, uh, will do characteristics. Characteristic of a good APIARY. किसी भी APIARY, एक अच्छी APIARY में क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए? APIARY, A P I A R Y, ठीक। तो सबसे पहला कैरेक्टर है वो है APIARY size. अगर हम APIARY size की बात करें तो इसका नो डाउट APIARY size जो है वो number of, uh, bee hives indicate करती है डायरेक्टली, बट इसके अलावा भी अगर हम APIARY size जो है अगर उसमें अलग-अलग बी फैमिलीज़ हैं, अगर कोई APIARY ऐसी है, या फिर if you see कि जो न-, बीज़ हैं वो बाय वेट कितनी बीज़ हैं, तो ये सारे जो है APIARY size के, अ, में इंक्लूडेड हैं। अब किसी भी एक APIARY, अ, अ, का जो साइज़ है वो भी अलग-अलग फैक्टर्स जो हैं वो डिटरमाइन करते हैं। जैसे कि सबसे पहला फैक्टर है रिसोर्सेज अवेलेबल।
रिसोर्सेज अवेलेबल का मतलब क्या है कि देखो हनी बीज़ को अपने लिए you know nectar collect करने के लिए क्या ज़रूरत पड़ती है? फ्लावर्स या आस पड़ोस में क्रॉप्स हों। तो नेक्टर और पोलन रिसोर्सेज जिस एरिया में रिच होंगे, अगर ये रिसोर्सेज रिच हैं तो वहाँ पर जो APIARY है वो you know that will be considered a good apiary, उसे एक अच्छी APIARY मानेंगे। क्योंकि अगर नेक्टर और पोलन एम्पल है तो जो हनी प्रोड्यूस होगा या नेक्टर कलेक्शन होगा वो भी अच्छी क्वालिटी का होगा, as a result of which honey production भी अच्छा होगा। वेयर इज सपोज रिसोर्सेज वहाँ पे लिमिटेड है, अब लिमिटेड रिसोर्सेज में क्या होगा कि सभी बीज का मतलब आपस में कंपटीशन होगा, इनफ फूड नहीं अवेलेबल होगा, उससे क्या होगा इस तरह में जो हनी की क्वालिटी है वो भी अच्छी नहीं होती और हनी बीज में मोर्टेलिटी भी ज़्यादा होती है। तो नेट प्रोडक्शन जो है, नेट गेन जो है वो बहुत मतलब कम रहता है as compare to ample resources. ठीक है। नाउ दूसरा फैक्टर जो है, एक तो रिसोर्सेज अवेलेबल है, दूसरा फैक्टर जो कि APIARY क्वालिटी साइज़ को डिटरमाइन करता है वो है variety of honey bee. Variety of honey bee का मतलब ये है कि जहाँ पर APIARY, जहाँ पर एपियरीज रखी हुई है वहाँ पर आसपास जो है कौन सा प्लांट है या कौन सा क्रॉप अवेलेबल है। सपोज आसपास केवल एक ही टाइप का फ्लावर अवेलेबल है तो इस तरह के फ्लावर से जो, यानी कि नेक्टर भी एक ही, एक ही टाइप का होता है, तो इस तरह के नेक्टर से जो हनी प्रोडक्शन होता है उसको बोलते हैं मोनोफ्लोरल हनी। और ये जो मोनोफ्लोरल हनी होता है ना, इसमें एक डिस्टिंक्टिव, एक कैरेक्टरिस्टिक फ्रेग्र फ्रेगरेंस होती है, फ्रेगरेंस कैरेक्टरिस्टिक फ्लेवर होता है, उसका एक अलग ही टेस्ट होता है। तो आ, आ, ये इसको बोलेंगे monofloral honey. But suppose flower जो है एक सिंगल तरह के ना हो के आसपास जो है दो या तीन तरह के फ्लावर्स है, तो इस तरह का, का जो हनी होता है उसे बोलेंगे पॉलीफ्लोरल हनी, क्योंकि बहुत सारे फ्लावर्स जो है अलग-अलग टाइप के नेक्टर्स जो है वो हनी बनाते हैं, तो इस, इस तरह के हनी को बोलेंगे पॉलीफ्लोरल हनी। एक थर्ड टाइप ऑफ कैटेगरी है हनी की जिसको कहते हैं ब्लेंडेड हनी। ब्लेंडेड हनी का मतलब क्या है? ब्लेंडेड हनी का मतलब ये है कि जब दो तीन तरह के हनी को मिक्स किया जाए तो वो एक ब्लेंडेड हनी बनता है। ठीक है। Now third जो आ, मतलब फैक्टर है आ, इसका APIARY के का APIARY साइज़ को जो डिटरमाइन करता है वो करता है पर्पस ऑफ APIARY. देखो अगर कोई मतलब कमर्शियल प्रोडक्शन के लिए कर रहा है या honey, commercial production means honey के लिए कर रहा है या वैक्स के लिए कर रहा है, जो, जो भी उसके प्रोडक्ट्स हैं, तो वहाँ पर जो APIARY का साइज़ जो है वो बहुत बड़ा होता है कमर्शियल पर्पज़ के लिए, ठीक है। बट कई बार है ना, आ, जो है एजुकेशनल पर्पज़ से अगर कोई APIARY बनाई है या किसी यूनिवर्सिटी में कोई APIARY बनाई तो उस तरह की APIARY का साइज़ जो है वो छोटा होता है, ठीक है। Now another factor is type of bees. Type of bees का मतलब ये है कि कई बार क्या होता है कि आ, कुछ हनी बीज जो है काफ़ी लंबा ट्रैवल कर लेती हैं नेक्टर कलेक्शन के लिए और कुछ हनी बी जो है वो ज़्यादा ज़्यादा ट्रैवल नहीं करती, तो उससे उस पर भी डिपेंड करता है कि वो जो APIARY है वो कैसी होगी। ऑब्वियसली जो लंबा ट्रैवल कर सकती हैं उनका जो हनी प्रोडक्शन है वो ज़्यादा होगा, जो शॉर्ट ट्रैवल कर, डिस्टेंस ट्रैवल करती है उनका जो रिसोर्सेज है वो भी लिमिट हो जाते हैं, ठीक है। ये तो था APIARY साइज़ के बारे में पहला कैरेक्टरिस्टिक। दूसरा कैरेक्टरिस्टिक जो है वो है location of APIARY. Location of APIARY का मतलब कि APIARY जो है वो कहाँ लोकेटेड है, ठीक है। अब मैंने आपको पिक्चर में भी दिखाया था, ये देखो कि ये एपियरीज जो है यूजुअली ग्राउंड पर नहीं होती, ग्राउंड से थोड़ी सी ऊपर होती हैं एपियरीज, ठीक है ना। उससे क्या होगा कि जो एक तो मॉइस्चर नहीं आएगा बी हाइव्स में, तो मॉइस्चर नहीं आएगा तो उससे क्या होगा, हनी में भी मॉइस्चर नहीं होगा, उसमें कोई फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं लगेगा। दूसरा जो ग्राउंड वाली स्पेस है ना वो भी यूज़ हो जाती है अगर हाइट पे APIARY हो। अगर हम ग्राउंड पे ही रखेंगे तो वो हमारा जो फील्ड है वो वेस्ट चला जाती है, वो जगह वेस्ट हो जाती है। तो अगर उसको हाइट पे रखा जाए तो वो ग्राउंड भी दूसरे पर्पज़ के लिए यूज़ हो जाता है, ठीक है। तीसरा अगर हम आ, आ, मतलब एक तो ये लोकेशन ऑफ APIARY में एक तो हम ये देखते हैं कि उसका जो हाइट है वो क्या है APIARY की। नेक्स्ट जो लो, लोकेशन में आता है वो आता है जो नेक्टर सप्लाइंग फ्लावर है वो, वो भी आसपास होने चाहिए ताकि हनी हनी बीज को नेक्टर कंटिन्यूसली मिलता रहे। तीसरा जो फैक्टर है वो है amount of solar light. Amount of solar light का मतलब ये है कि अगर जो एक, इनको ना एक पर्टिकुलर इंटेंसिटी ऑफ सनलाइट चाहिए होती है। तो यूजुअली जिसको ये कहते हैं कि मतलब फुल मॉर्निंग सन जो है ये प्रेफर करते हैं हनी बीज। अदरवाइज हनी बीज जो है वो एक्टिव नहीं रहती। तो एक्टिव, एक्टिव हनी बी के एक्टिव होने के लिए जो एक पर्टिकुलर सनलाइट है वो इन्हें चाहिए। तो that means जो अगर हम सोचें कि किस जिस एरिया में जहाँ पे इनफ सनशाइन नहीं होता है वहाँ पर APIARY अच्छी चलेगी, नहीं, वहाँ पर नहीं चलेगी APIARY. यूजुअली फुल सन के साथ जो है वहाँ पर मतलब ज़्यादा फ्लरिश करती है, राइट। तीसरा अगला फैक्टर जो है जो कि लोकेशन ऑफ APIARY को डिटरमाइन करता है वो ये कि जो आसपास जो है वो फ्लावर फील्ड कौन सी है, ठीक है। जैसे मैं आपको फॉर एग्जांपल बताती हूँ, ये देखो, ये जो ऑरेंज के फ्लावर्स हैं, these are the you know orange flowers. तो orange flowers are preferred, honey bees जो है इनका नेक्टर हनी बीज को पसंद है। ये देखो, ये जो है ना जिसको हम लौंग कहते हैं, क्ल-, क्लवर फील्ड, ये फ्लावर्स भी हनी बी प्रेफर करती है। ये देखो ब्लैक बेरीज, देखिए ब्लैक बेरीज का ये देखो प्लांट है। तो इस तरह के यूजुअली जो है ना, फ्लावर से जो हनी कलेक्ट, कलेक्शन होता है, दे वो मतलब एक तरह से प्रेफर्ड हनी होता है, राइट। हेल्थ वाइज भी that such type of honey is preferred by human, for human consumption. Whereas अगर मैं आपको दिखाऊं, ये जो प्लांट है इसको बोलते हैं माउंटेन लॉरेल, इस प्लांट को माउंटेन लॉरेल, ये फ्लावर है, ठीक है। वेर ये भी एक दूसरे तरह का फ्लावर जिसको बोलते हैं रोडोडेंड्रॉन्स, रोडोडेंड्रॉन्स, ठीक है ना। अब ये जो दोनों फ्लावर्स हैं यानी कि माउंटेन लॉरेल और rhododendrons, if by chance the honey collects, honey bee connect collects nectar from these flowers, तो वो अपने uh, साथ बहुत हाई लेवल के टॉक्सिन्स भी साथ ले, लेकर आती है। उन टॉक्सिन्स को बोलते हैं ग्रेनोटॉक्सिन। और ये ग्रेनोटॉक्सिन जो है अगर हनी में आ जाते हैं, और हनी जो है, हनी में obviously honey is also rich in these toxins, and this this same honey is consumed by man. उससे क्या होगा, गायरो, गायरेनो, ग्रेनोटॉक्सिन का क्या इफेक्ट होगा, ग्रेनोटॉक्सिन का मैन पर क्या ये इफेक्ट होगा कि उससे जो है लो ब्लड प्रेशर हो जाएगा ह्यूमन बींग्स में, एरिथमिया हो जाएगा। एरिथमिया, एरिथमिया का मतलब ये होता है कि जो हार्ट बीट है वो इरेगुलर हो जाएगी, मसल पैरालिसिस हो जाएगा, राइट। तो ये सारी चीज़ें जो कौन कॉज करेगा, ये करेगा ग्रेनोटॉक्सिन। तो यानी कि इस तरह के फ्लावर्स, माउंटेन लॉरल और रोडोडेंड्रॉन्स के आसपास यदि कोई APIARY है तो उससे जो है ह्यूमन बीइंग को जो है नुकसान ज़्यादा है, फ़ायदा कम है, ठीक है। इसके अलावा दूसरे और जो फैक्टर्स हैं जो APIARY को डिटरमाइन करते हैं वो ये है कि आसपास जो है वो एयर और वाटर का प्रॉपर ड्रेनेज हो, यानी कि एयर कंटिन्यूसली सर्कुलेट करते रहे, फ्रेश एयर आती रहे, वाटर का भी एक स्टैगनेंट वाटर ना हो जिससे कि बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो पनपते हैं या कल्चर हो जाते हैं या फ्लरिश करते हैं, तो वाटर भी स्टैगनेंट ना हो, कंटिन्यूसली जो वाटर भी हो वो ड्रेन आउट होता रहे। दूसरा ये कि मतलब कई बार कुछ अगर सपोज वो APIARY कहीं वाइल्ड में, तो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उन एपियरीज को डिस्ट्रक्ट भी कर देते हैं, नुकसान भी पहुंचा देते हैं और वो पूरी की पूरी कई बार बी हाइव भी नष्ट हो जाता है। तो इस तरह के एरिया से से भी उसको प्रोटेक्ट करना चाहिए। ठीक है। यूजुअली तुमने देखा होगा कि जो एपियरीज है ना कहाँ लोकेटेड है, वो जैसे कोई बड़ा you know ऑर्कर्ड्स ऑर्कैड्स, यानी कि यहाँ पे आसपास कोई बहुत बड़ा फ्रूट का बाग बाग हो, ठीक है, या कहीं किसी के खेत हो, फार्म्स हो, या पब्लिक गार्डन्स हो, तो इस तरह के जो वेल प्रोटेक्टेड एरिया होते हैं, आसपास फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, वहाँ पर एपियरीज लोकेटेड है। Now APIARY मतलब आ, आ, या बी रियरिंग का क्या सिग्निफिकेंस है, यूजुअली किसके लिए हाँ APICULTURE किया जाता है? एक तो ये इकोनॉमिक बेनिफिट तो है ही हनी प्रोडक्शन के लिए, ठीक है ना, वैक्स के लिए जैसे कैंडल्स वगैरह बनती हैं, प्रोपोलिस के लिए जिससे कि मेडिसिन वगैरह बनती है, राइट। तो इस तरह के प्रोडक्ट मिलते हैं APICULTURE से। दूसरा ये है कि ये जहाँ जहाँ पर एपियरीज होती है वहाँ पर जो है पॉलिनेशन ऑफ क्रॉप्स भी इजी होता है, यानी कि प्रोडक्शन ऑफ क्रॉप भी अच्छा होता है। तीसरा ये कि आ, बहुत सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं वो प्रोड्यूस नहीं होंगे अगर पॉलिनेशन नहीं होगा, यानी one third of the food जो हम कंज्यूम करते हैं वो जो है बीज के पॉलिनेशन से ही आता है। ठीक है, तो इस तरह से जो है ये हमें फ़ायदा होता है APICULTURE करके या APIARY रख के। I hope तुम्हें क्लियर हो गया होगा। Thank you very much.